बहुत ही अर्जेंट अपडेट करने वाले हैं ca foundation June 23 का ICAI का ऑफिशियल अपडेट है। जो भी रिपीटर स्टूडेंट होंगे उनको पहले से पता होगा, तो प्लीज स्टूडेंट्स वीडियो को स्किप कर दीजिएगा। बट मेरा काम ये है कि किसी भी स्टूडेंट्स को एग्जाम देने तक कोई भी प्रॉब्लम ना हो और आप सारे स्टूडेंट्स को all the best students comment करके thank you जरूर बोलिएगा। मैं आप लोगों को बेस्ट विशेष दूंगा। आप लोग पिछले कितने मंथ से chartered studies को सपोर्ट करते आ रहे हो, बेस्ट विशेष है सारे स्टूडेंट्स को। स्टूडेंट्स आप लोग फाइटर हो, डरना नहीं है एग्जाम से। कुछ स्टूडेंट्स का मैसेज आ रहा था घबरा रहे हैं, डर लग रहा है। डरो नहीं है स्टूडेंट्स, आप लोग बहुत ज्यादा हार्डवर्क किए हो, आप लोग का सारे स्टूडेंट्स का एग्जाम अच्छा होगा। अभी तो स्टार्ट ही हुआ है जीवन सीए कोर्स का, अभी से डर जाओगे तो आगे कैसे काम चलेगा। आप सारे स्टूडेंट्स फाइटर हो, बस आप लोग एग्जाम में अपना 110% दे के आना है। मैंने अपने लाइफ में इतना सीखा है, रणभूमि से पहले अगर आप लोग हार गए, युद्ध वहीं पे हार गए। डरना नहीं है, रिलैक्स होकर के अपने से बड़ों से आशीर्वाद लेकर के एग्जाम देने जाना है। खुद पे विश्वास रखो कि आप सारे स्टूडेंट्स अच्छे मार्क्स से पास करोगे। स्टूडेंट्स अपडेट बताने से पहले छोटा सा बात आप लोगों को इन्फॉर्म कर देते हैं। जो लोग भी रिपीटर स्टूडेंट्स हैं या जो लोग फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे हैं, अगर उनको आइडिया नहीं कि आंसर शीट डिटेल को कैसे फिल करना, तो मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है। प्लीज स्टूडेंट्स अपना कीमती समय निकाल करके डिस्क्रिप्टिव आंसर शीट डिटेल को कैसे फिल करना, उस वीडियो को जरूर देखना। और हाँ, मैंने इस टॉपिक पे भी वीडियो बना दिया है, ca exam में क्या क्या मिस्टेक कर दोगे तो आपका रिजल्ट विथहेल्ड हो सकता है। अगर आप लोगों को पता है तो इस वीडियो को स्किप कर दीजिए, नहीं पता है तो समय निकाल करके 2x स्पीड में भी जरूर देख लीजिएगा। अभी भी कुछ स्टूडेंट्स का डाउट आता रहता है एग्जाम सेंटर पे क्या क्या चीज लेके जाना, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, कल के डेट में ही सारा वीडियो मैंने अपडेट किया है। प्लीज स्टूडेंट्स उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि पूरे यूट्यूब पे एकमात्र ऐसा चैनल है आप लोगों का प्यार एंड सपोर्ट के कारण सबसे पहले अपडेट करता है सीए रिलेटेड और आगे भी करता रहेगा। अब जो डाउट आ रहा था, जो लोग भी फर्स्ट टाइम कल के दिन में एग्जाम देने वाले हैं, आप लोगों के जानकारी के लिए बता दें, जो भी चीज मैं बता रहा हूं ऑफिशियल वेबसाइट पे अपडेट है इसके बारे में। आप लोगों को 4 पेपर का एग्जाम देना होगा। पेपर 1 एंड पेपर 2 3 घंटे का पेपर होगा, जिसमें 15 मिनट रीडिंग समय मिलेगा। जो भी फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे हैं उनको ऐसा लगेगा, वैसे आप लोगों का सारा पेपर 2 बजे से है, तो स्टूडेंट्स को जो लोग फर्स्ट टाइम एग्जाम दे रहे हैं उनको ऐसा लगेगा कि 2 बजे क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा और उसके बाद 15 मिनट का रीडिंग समय मिलेगा। इसके बाद आप लोग 2:15 से लिखना स्टार्ट करोगे। ये गलत फहमी है आप लोगों का, ध्यान से सुन लेना स्टूडेंट्स। आप लोगों को क्वेश्चन पेपर पेपर 1 एंड पेपर 2 में एक बज के पैंतालीस मिनट पे मिल जाएगा। हो सकता है कुछ जगह पे आंसर शीट बुक इससे पहले मिल जाए या इसी के आसपास मिलेगा। पेपर 3 एंड पेपर 4 में कोई भी रीडिंग टाइम नहीं दिया जाएगा, 2 बजे ही क्वेश्चन पेपर मिलेगा। आप लेट 2:15 तक एग्जाम सेंटर पे जा सकते हो, 2:15 तक आपको एंट्री मिल जाएगा। लेकिन दिक्कत यह है ना कि 2:15 तक जाओगे तो आपको 30 मिनट बर्बाद हो चुका होगा, नहीं आपको रीडिंग टाइम मिलेगा, आपको 2:15 से ही लिखना स्टार्ट करेगा, पूरा परेशान हो जाओगे स्टूडेंट्स। और एक और बात, अपने माइंड में ट्रैफिक बना के चलो कि ट्रैफिक लग सकता है। एग्जाम रूम में स्टूडेंट्स जाना स्टार्ट कर देते हैं 1:30 पीएम से। ये टोटली सेंटर पे डिपेंड करता है कितने बजे अंदर ले जाना है, लेकिन मिनिमम 1:30 पीएम से अंदर ले जाना स्टार्ट कर देते हैं।
आपके माइंड में होना चाहिए कि 1:15 पीएम तक सेंटर पे रहें। और हाँ स्टूडेंट्स, ये भी माइंड में होना चाहिए फर्स्ट टाइम एग्जाम देने जा रहे हो तो ऐसे भी कुछ स्टूडेंट्स होंगे जो कि सेंटर विजिट नहीं किए हैं अभी तक, तो ऐसा पॉसिबिलिटी हो सकता है कि आपको सेंटर ढूंढने में भी समय लग जाए, तो आप लोग घबरा करके पैनिक हो जाओगे और अपना एग्जाम बर्बाद कर दोगे। मुझे पता है इस वीडियो में निगेटिव कमेंट आने वाला, लेकिन आपके लिए मैं वीडियो बना रहा हूं, तो आपको ये सब माइंड में रखना है कि ट्रैफिक भी बढ़ सकता है और सेंटर भी नहीं देखे हुए हैं, तो पहला दिन थोड़ा पहले घर से बाहर निकलिएगा स्टूडेंट्स। किसी भी हर हाल में 1 पीएम तक सेंटर पे होना चाहिए। पेपर 1 एंड पेपर 2 में 5 बजे आप लोग एग्जाम छोड़ सकते हो, इससे पहले नहीं। और पेपर 3 पेपर 4 2 घंटा का होता है, तो 4 पीएम में आप लोग सबमिट करोगे। अब ध्यान से बातें को सुन लेना, पेपर 1 एंड पेपर 2 में आप लोग क्वेश्चन पेपर को घर ला सकते हो। पेपर 1 एंड पेपर 2 में सिर्फ और सिर्फ आंसर बुक को सबमिट करना होगा, बट पेपर 3 एंड पेपर 4 में आपको क्वेश्चन पेपर के साथ साथ ओएमआर आंसर शीट भी सबमिट करना होगा। गलती से भी क्वेश्चन पेपर को पेपर 3 एंड पेपर 4 को घर पे मत लेके आ जाइएगा। और हाँ स्टूडेंट्स, इन्विजिलेटर आपके एडमिट कार्ड पे साइन करेंगे और साथ में हर पेपर में आपको एक अटेंडेंस रजिस्टर दिया जाएगा, उस पर आप लोगों को साइन करना पड़ेगा। ये दो चीज भूलना नहीं, नहीं तो आगे चल के दिक्कत हो सकता है। स्टूडेंट्स कम से कम दो वीडियो को अभी जरूर देख लेना, डिस्क्रिप्टिव आंसर से डिटेल को कैसे फिल करना और एग्जाम सेंटर पे क्या क्या चीज लेके जाना, चेकलिस्ट वाला वीडियो होगा उसको जरूर देख लीजिएगा। और हाँ स्टूडेंट्स, बेस्ट विशेज आप सारे स्टूडेंट्स को, अभी से जितना फाइट करना, जितना रिवीजन करना है कर लीजिए। रात में थोड़ा जल्दी सो जाइएगा, नींद भी कंप्लीट करना जरूरी है। ये चीज आपने भी सुना होगा, कोई भी योद्धा अगर नींद पूरा कंप्लीट नहीं करेगा तो रणभूमि में हार सकता है, तो नींद पूरा कंप्लीट कीजिए स्टूडेंट।